इसी बीच बड़ी खबर आईए राज़ानी रायपूर से जहां पर मुख्य मंत्री निवास के सामने सड़क हाथसा हुआ है बता दे कि सीविल लाइन की ओर से आ रही कार डिवाइडर से टकरा कर पलट गई कार पलटने से कार चालक अंदर ही फस गया था फिर उसे काच फोड कर बाहर निकाला गया है कार चालक नन्हे खान पूरी तरह से सुरक्षित है और वहीं मुख्य मंत्री निवास के सामने याता या त्वेवस्था गड़बडा गई है मुख्य मंत्री निवास के सामने काफी देर तक जाम लगा रहा वही सिविल लाइन थाना पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे तो इस वक्त की बड़ी खबर राज़ानी रायपूर से जहां पर मुख्य मंत्री निवास के सामने सड़ा खाथसा हुआ है सिविल लाइन की ओर से आ रही कार डिवाइडर से टकरा कर पलट गई कार पलटने से अंदर में यूवक फस गया और वही कार शोड़ कर यूवक को बहा निकाला गया है कार चालक नन्हे खान पूरी तरह से सुरक्षित है और वही मुख्य मंत्री निवास के सामने यातायाद विवस्था गडबड आ गई है काफी देर तक वहापस जाम लगा रहा और वही सिविल लाइन थाना पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे है